नमस्कार, मैं हूं राजेश और आप देख रहे हैं nyaytv. आज विश्व फुटबॉल संचालन संस्था यानी कि FIFA द्वारा भारतीय फुटबॉल महासंघ को निलंबित किए जाने के मामले पर कोर्ट में आज सुनवाई हुई। इस दौरान कोर्ट ने कहा कि अब अगले आदेश तक प्रशासकों की समिति कोई कार्रवाई नहीं करेगी। क्या है पूरा मामला और कोर्ट के दौरान क्या सुनवाई हुई, देखिए हमारी ये रिपोर्ट में।
विश्व फुटबॉल संचालन संस्था FIFA द्वारा भारतीय फुटबॉल महासंघ aiff को निलंबित किए जाने के मामले पर सुनवाई के दौरान supremecourt ने कहा है कि अगले आदेश तक प्रशासकों की समिति सीओए भारतीय फुटबॉल संघ aiff के मामलों पर कोई हस्तक्षेप नहीं करेगी। केंद्र सरकार ने सुनवाई के दौरान supremecourt से प्रशासकों की समिति सीओए को हटाने की अपील की और कहा कि भारतीय फुटबॉल महासंघ aiff को अब aiff प्रशासन के हवाले कर दिया जाना चाहिए, जिसकी अगुवाई कार्यवाहक महासचिव कर रहे हैं। केंद्र सरकार की ओर से पेश सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने अपनी दलील में कहा कि यह राष्ट्रीय महत्व का मामला है। इसकी वजह से भारत अंडर 17 महिला वर्ल्ड कप की मेजबानी करने का मौका गंवा सकता है, जो इस साल अक्टूबर में होना प्रस्तावित है। उन्होंने कहा कि हमारे देश के खिलाड़ी भी किसी अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल टूर्नामेंट में नहीं खेल पाएंगे। हमारे लिए यह कोई खुशी की बात नहीं है, हमें निलंबित किया गया है। इसके साथ ही केंद्र सरकार ने कहा है कि supremecourt प्रशासकों की समिति से कहे कि वो aiff के संविधान का अंतिम मसौदा 23 अगस्त तक कोर्ट में दे। इसी के साथ aiff में सीओए का हस्तक्षेप खत्म हो जाना चाहिए। प्रशासकों की समिति सीओए की ओर से वरिष्ठ अधिवक्ता गोपाल शंकर नारायण ने supremecourt को बताया कि FIFA ने पिछले दो वर्षों में कभी हस्तक्षेप नहीं किया जब aiff में संविधान का पालन नहीं किया जा रहा था। शंकर नारायण ने supremecourt को बताया कि यहाँ सभी ने बदलावों के लिए सहमति व्यक्त की थी, लेकिन दुर्भाग्य से कुछ लोग हमारी पीठ पीछे FIFA के पास चले गए और वहां कहा कि यह सब बिना मान्यता के किया जा रहा है। इस मामले पर लंबी सुनवाई के बाद supremecourt ने प्रशासकों की समिति भंग कर दी, जिसे दिल्ली हाईकोर्ट ने बनाया था। इससे पहले इस मामले में बुधवार को सुनवाई हुई थी। इसमें केंद्र सरकार ने supremecourt को बताया था कि FIFA अधिकारियों से बातचीत चल रही है। अंडर 17 विश्व कप के आयोजन और भारतीय फुटबॉल महासंघ के निलंबन को लेकर बातचीत का दौर जारी है।
विश्व फुटबॉल संस्था के संचालन FIFA के द्वारा भारतीय फुटबॉल महासंघ को निलंबित किए जाने की मामला supremecourt में चल रही थी, जिसमें कमेटी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशंस को supremecourt ने भंग कर दिया और supremecourt ने यह आदेश अगले आदेश तक दिया है कि भारतीय फुटबॉल महासंघ पर वो किसी तरीके का हस्तक्षेप नहीं करेंगे। ठीक है। केंद्र सरकार की ओर से पेश सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने अपने दलील में कहा है कि ये मामला राष्ट्रीय महत्व का मामला है जी, और अंडर 17 की मेज़बानी भारत गंवा सकता है, जो यह अक्टूबर में होने वाला है। और इससे प्रभाव क्या पड़ेगा कि हमारे देश के जितने भी फुटबॉल के खिलाड़ी हैं वो वर्ल्ड लेवल पर किसी भी फुटबॉल प्रतियोगिता में भाग नहीं ले सकते हैं, जो हमारे लिए ये खुशी की बात नहीं होगी, जो ये हमारे लिए दुखद की बात होगी। कमेटी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशंस की ओर से वरिष्ठ अधिवक्ता शंकर नारायणन ने अपने दलील supremecourt में रखा कि fifa के द्वारा दो साल में किसी प्रकार का हस्तक्षेप नहीं किया जा रहा है, लेकिन हमारे पीठ पीछे कुछ लोगों ने जा कर के fifa में कहा कि हमारी बिन मान्यता का ही बिन मान्यता का काम ये किया जा रहा है। supremecourt ने दोनों पक्षों को सुना और सुनने के बाद में कमेटी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशंस को भंग कर दिया और लास्ट में ये आदेश दिया कि भारतीय फुटबॉल महासंघ पर किसी प्रकार का आप अगले आदेश तक कोई हस्तक्षेप आप नहीं करेंगे।
देश और दुनिया से जुड़ी खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें।